आपने ग्रेवी वाली सेव टमाटर की सबजी रेस्टोरेंट शादी पाटी और घर में बना कर खाई है लेकिन आपने इस तरह ड्राय सबजी शायदी बना कर खाई होगी तो आज में आपके लिए कुछ अलग तरह सेव प्याज की रेसिपी सिंपल और जटपट सिर्फ 5 मनिट में बनने वाली सबजी की रेसिपी लेकर आई हूँ तो चलिए जटपट बनाना स्टार्ट करते हैं पेन में एक बड़ा चमच तेल डालेंगे जैसे ही तेल गरमों का इसमें आदा चमच राई डालेंगे आदा चमच जीरा ये मैंने एक कटवरी प्याज लिया है मतलब मीडियम साइस का एक प्याज काटा है प्याज को दो मनिट पकाएंगे प्याज को सॉप्ट करना है बहुत जटा इसे नहीं पकाना है थोड़ा सक्रैंची रखेंगे और बारिक कटे हुई तीन से चार हरी मेची डालेंगे और दो मनिट इसे और पकाएंगे प्याज अच्छे से पक चुके हैं अब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे तो दो चमच धनिया पाउडर डालेंगे रतलाम कीसी हो तीकी होती है इसलिए आदा चमच लाल मेची पाउडर डालेंगे अगर आप कीसी हम फीकी है तो आदा चमच और डाल दें वन पूरत चमच हल्दी पाउडर डालेंगे एक पींच हिंग डालेंगे वन पूरत चमच शक्कर डालेंगे यह ओप्शनल है इससे सबजी में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा वन फोर्ट जम मच नमक डालेंगे नमक इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि सेव में अल्रेडी नमक रहता है अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे जिस कटोरी से प्याज लिया था उसी कटोरी से हम सेव डालेंगे पहले हम दो कटोरी डालेंगे इसमें से मिक्स करेंगे एक कटोरी से और डालेंगे मतलब मैंने यहाँ पर एक कटोरी प्याज लिया है और तीन कटोरी से हम अच्छे से मिक्स करेंगे हमें सेव थोड़ी सॉफ्ट करना है तो उसके लिए हाथ में थोड़ा सा पानी लेकर और इस तरह से पेला कर डालेंगे इसे से अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तो अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे और एक मिनिट के लिए इसे प्लेट से ड़कतर रख देंगे इसमें पानी बहुत ज्यादा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है बस पानी हमें इतना डालना है कि सेव थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए एक बार चेक कर लेते हैं और देखें सेव कितने अच्छे से सौफ्ट हो गई है हम ऐसे ही सौफ्ट रखती है इसमें पानी आपको बहुत ज्यादा नहीं डाला है नहीं तो यह सेव भुर्जी बन जाएगी और देखें मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ उपर से यह सौफ्ट है और अंदर से क्रंची सेव प्याज की सब्जी चटपटी तयार हो गई है इसे हम सर्विंग टेश में डाल कर और धनिये से करनिश करेंगे अगर आप ऑफिस जाने में लेट हो रहे हैं या फिर घर में सब्जी नहीं है बनाने को तो आप इस तरह से सेव हुआ है